हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपको बता रहा हूँ Unit -6। इसका जो चैप्टर का जो नाम है, जो इसका नेम है, वो है physical activity and leadership training. आज मैं इसको पढ़ाऊँगा। इससे पहले थोड़ा सा आपको जो पिछला चैप्टर हम लोग कंप्लीट किए थे उसके बारे में हम बता देते हैं कि वो चैप्टर कंप्लीट हो चुका था, जैसा कि आपको भी पता होगा वो चैप्टर कंप्लीट हो गया है। उसकी पीडीएफ मैं जो स्कूल का व्हाट्सअप ग्रुप है उसमें मैं डाल दूंगा। मीन्स कैसे क्वेश्चन आपसे पुटअप करेगा, उसका आंसर कैसे देना है और कितने मार्क्स का क्वेश्चन पुटअप करेगा तो आपको कितना राइट करना है, ये सारी चीज़ें मैं उसमें मेंशन किया हूँ। तो उसका मैं पीडीएफ जो स्कूल का व्हाट्सअप ग्रुप है उसमें मैं सेंड कर दूंगा। इसको आप लोग देख लीजिए, देख लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा। उसको कॉपी पे नोट डाउन भी कर लीजिएगा, जिससे आपको एग्जाम टाइम में ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। क्या है Unit -6, physical activity and leadership training. Means physical activity और लीडरशिप ट्रेनिंग मीन्स वो एक्टिविटी जिससे हम अपना फिजिकल सही रख सकें और उस एक्टिविटी के थ्रू अपने लीडरशिप ट्रेनिंग को कंप्लीट करें। अब लीडरशिप ट्रेनिंग क्या होता है? देखिए, किसी भी काम को करने के लिए एक बेसिक नॉलेज होता है और एक स्पेसिफिक नॉलेज होता है। मीन्स बेसिक, बेसिक हर कोई जानता है। जैसे मैं बात करूं Physical Education की, तो बेसिक आपको पढ़ाया जा रहा है, आप बेसिक समझ रहे हो, लेकिन मैं क्या हूं, उस फील्ड का स्पेशलाइजेशन मेरे पास है, मैं उसके बारे में जानता हूं, मैं बेसिकली उसमें पूरा बेसिक लेवल तक पढ़ता हूं, मैं उस प्रोफेशनल हूं उस फील्ड में। तो जो चीज़ मैं बताऊंगा तो मैं टेक्निकल बताऊंगा। एक नॉर्मल सिंपल समझिए कि एक बेसिक और एक टेक्निकल में अंतर हो जाता है। यदि आप एक क्रिकेट के खिलाड़ी हो तो क्या जानते हो उसके बारे में, एक अच्छा जानते हो यदि आप क्रिकेट के हो तो। यदि आप वॉलीबॉल के हो तो आप क्रिकेट के बारे में क्या जानोगे, बेसिक जानोगे, आउट कैसे होता है, नो बॉल क्या होता है, वाइड क्या होता है। लेकिन जो क्रिकेट का होगा, जिसका स्पेशलाइजेशन क्रिकेट होगा, वो उसके बारे में हर एक टेक्निकल वर्ड यूज़ करेगा, ऑफ साइड, लेग साइड, ये सारी चीज़ें जो बताएगा वो परफेक्ट बताएगा।
जैसे धोनी को मान लेते हैं, धोनी को देख लेते हैं क्रिकेट में, क्योंकि आप लोग ज़्यादा जानते हैं उन, उनके बारे में। जैसे वो क्या है, कीपर हैं, लेकिन जैसे उनका बॉलर बॉलिंग करता है तो उनको लगता है कि नहीं ये तो बैट्समैन उसके बॉल पे हिट कर रहा है, मार रहा है, अच्छा खासा रन ले ले रहा है, तो वो क्या करेगा, वो बता, बताएगा कि नहीं ऑफ साइड बॉल को दो, लेग साइड दो, जैसा नीड, जैसी नीड हो वहाँ पे वो ऐसा वर्क करेंगे। तो ये मैं आपको थोड़ा सा समझाने के लिए बताया हूँ। अब चलते हैं बेसिक इंट्रोडक्शन पे हम आते हैं, ठीक। चलिए इंट्रोडक्शन, अब हम क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन के बारे में डिटेल समझेंगे। Leadership is a one of the best social quality. नेतृत्व एक अच्छा सामाजिक गुणवत्ता वाली क्वालिटी है। It is a highly develop through physical education and its activity. यह Physical Education के थ्रू और फिजिकल एक्टिविटी के थ्रू इसे एक अधिक से अधिक ऊंचाइयों तक पहुंचाया जा सकता है। किसको? जिसको ये ट्रेनिंग दी जाती हो। जैसे आप क्या हो, आपको इस ट्रेनिंग के बारे में बताया जा रहा है, मीन्स आपको ये ट्रेनिंग दी जा रही है, इसके बारे में बताया जा रहा है, तो आपको उस लीडर के थ्रू या जिस भी टीम को वो लीड कर रहा है वो अपनी टीम को क्या करेगा, ट्रेनिंग के थ्रू एक हायर ऊंचाई तक ले जाएगा और उसे डेवलप करेगा, जिससे समाज को, सोसाइटी को क्या मिले, हेल्प मिले। कैसे हेल्प मिलेगा, मीन्स जब भी आपके अंदर वो क्वालिटी आ जाएगी, ठीक है, तो आप क्या कर पाओगे, अपने समूह को, आप जिस फील्ड में हो उसे क्या कर सकते हो, लीड कर सकते हो। जब खुद आप में लीड करने की कैपेसिटी आ जाएगी तो आपको किसी दूसरे पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे मान लो आपके क्लास में 50 की स्ट्रेंथ है, जब 50 की स्ट्रेंथ है तो एक तो लीड करेगा आपकी टीम को। अब जब उसके थ्रू आपके टीम को लीडरशिप क्वालिटी मिल गई, मीन्स एक अच्छा लीडर बनने की क्वालिटी मिल गई। देखिए यहाँ पे दो चीज़ें समझने वाला है, एक लीडरशिप क्वालिटी, एक लीडर होता है, एक सिखाता है वो लीडर होता है, और जो सीखता है उसके अंदर ये लीडरशिप क्वालिटी आती है। मीन्स जैसे किसी चीज़ को आप सीखते हो, मीन्स क्या होते है उस फील्ड में आप ट्रेंड होते हो, तो जो सिखाता है उसके अंदर लीडरशिप क्वालिटी है, या जो लीड कर रहा है उसके अंदर लीडरशिप क्वालिटी है, तभी आप वो कर रहा है। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ें समझने वाली है, लीडरशिप क्वालिटी है और किस लेवल तक है। लीड तो करता है, अच्छा आदमी भी कर सकता है, बुरा आदमी भी कर सकता है, लेकिन तब आप समझोगे कि हाँ लीडरशिप क्वालिटी है जब वो बेहतर कर पाएगा। तो लीडरशिप क्वालिटी कैसे पहचानोगे कि वो बेहतर कर पाएगा? अब देखो, देखो लीडर के अंदर क्वालिटी ये होनी चाहिए, जैसे कि यदि मान लो आप को कोई टीम लीड कर रहा है, आपका लीडर आपको लीड कर रहा है, मीन्स यदि आपसे कोई मिस्टेक हो जाता है तो उस मिस्टेक को आपको बताता है कि आप यहाँ पे मिस्टेक किए हो और इसको ऐसे करेक्ट किया जा सकता है। मीन्स आपको क्या कर रहा है, वो आपको मोटिवेट कर रहा है, आपको उसके बारे में डीपली नॉलेज भी दे रहा है और कैसे करना है वो बता रहा है, आपके हौसला को बढ़ा रहा है। ये नहीं कि कुछ ऐसे लीडर होते हैं जैसे मान लो मिस्टेक हो गया, ये क्यों हो गया, ऐसे क्यों हो गया, कैसे हो गया, मीन्स आप पर प्रेशर बनाने लगता है, तो वो लीडर बेहतर नहीं होता है। वैसा लीडर जब आपको मिलेगा तो आप क्या करोगे, उसे लाइक नहीं करोगे। मीन्स मैं लीडर हूँ, यदि आप मुझे लाइक कर रहे हो, मैं आपको अपनी बातों को आपको समझा पा रहा हूँ, इसका मतलब कि मैं आपका एक बेहतर लीडर हूँ। एक टॉपिक, फर्स्ट टॉपिक हो गया। दूसरा टॉपिक, उसका इमोशन होना चाहिए, उसके अंदर इमोशनल बिहेवियर होनी चाहिए, मतलब किस आपकी बात को समझे, आपके इमोशन को समझे वो चीज़। यदि आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो गई तो यदि आप उससे शेयर करते हो अपनी प्रॉब्लम, तो आपकी प्रॉब्लम को समझे और उसका सोल्यूशन निकाले। जैसे ऐसे मैं आपको क्या कर रहा हूँ, Physical Education पढ़ा रहा हूँ। यदि आपको कोई प्रॉब्लम इसमें हो रही है, कोई नोट्स चाहिए इस या इससे रिलेटेड कोई एक्टिविटी कराना है, तो आप क्या बोलेंगे, मुझसे बोलेंगे। वो वर्क मेरे अंडर में नहीं होगा, मान लो प्रिंसिपल सर के अंडर में होगा, तो मैं सर से बात करूंगा कि सर ऐसे ऐसी चीज़ों की नीड है और इक्विपमेंट है नहीं और बच्चे इंटरेस्टेड हैं, तो मैं क्या करूँगा, जब सर से बताऊंगा तो सर मुझे उस चीज़, उस मतलब व्यवस्थाओं को देंगे, जो भी मुझे नीड है उस चीज़ का वो फुलफिल मुझे करेंगे, देंगे। तो जब देंगे तो मैं करा पाऊँगा। तो जब आप किसी से कहोगे वो अपनी बात को, आपकी बात को दूसरे तक रखेगा ही नहीं जिससे ज़रूरत है, तो फिर वो तो लीडर है ही नहीं, उसके अंदर क्वालिटी है नहीं। जब वही डर रहा है कि नहीं मैं अपनी बात को कैसे रख पाऊँगा सर के सामने, सर ऐसा तो नहीं है कि सर ये मेरे काम को नहीं करें, रखिए तो, करना नहीं करना अलग बात है, कोशिश तो हम लोग कर सकते हैं। तो जब भी कोई कोशिश करता है, कोशिश तो कर रहा है, ये नहीं है कि आप कोई काम कर रहे हो तो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल ही हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन जितना ही हो सकता है, दो ही परसेंट हो सकता है, होगा तो। तो ये लीडर की क्वालिटी होनी चाहिए, मीन्स आपकी बातों को किसी दूसरे तक रखना। जैसे मान लो कोई लीडर है, यदि हम पॉलिटिक्स में आते हैं तो क्या होता है, जो लीडर, जो नेता होता है, आपकी बातों को वो रखता है, तो आप उसी लिए उसको सेलेक्ट करते हो और उसे जिताते हो, जिससे कि आपकी बातों को वो रख पाए। तो सेम कंडीशन हमारे Physical Education में होती है। मीन्स जब भी हम अपने टीम को ले जाते हैं कहीं पर, तो एक लीडर होता है जिसे रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि आप इस वर्क को बखूबी करोगे, यदि इस टीम को कोई दिक्कत आती है तो आप मैनेज करोगे। तो उसकी क्वालिटी को देख कर दी जाती है, आपके बिहेवियर कैसा है, आप टीम के साथ कैसे बिहेव कर रहे हो, क्या टीम मेंबर आपको लाइक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब देखो ये डेवलप कैसे होती हैं।
इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे strength, speed, endurance and coordination. Strength कैसी होगी? स्ट्रेंथ मीन्स आपको मैं पहले ही बताया था पिछली क्लास में, स्पीड मीन्स भी आपको बता चुका हूँ, एंड्योरेंस भी बता चुका हूँ और कोऑर्डिनेशन भी बता चुका हूँ। तो इन सारी चीज़ों को डेवलप करने के लिए जो एक्टिविटी हम लोग करते हैं और उस एक्टिविटी को जो कराता है वो लीडर होता है, और जिसके थ्रू, जिस एक्टिविटी के थ्रू ये क्वालिटी मुझे डेवलप होती है उसी को हम बोलते हैं फिजिकल एक्टिविटी। और जो इसको सिखाता है, जो आपके टीम को लीड करता है, वो होता है लीडर। और उस क्वालिटी को ही क्या कहते हैं हम? Leadership quality. और जो ये पूरी ट्रेनिंग होती है एक्टिविटी की और लीडरशिप की, उसी को हम क्या बोलते हैं? Physical educa-, sorry, physical activity and leadership training. Means इन दोनों चीज़ों को ट्रेंड करने के लिए, आप में समाहित करने के लिए, आप में डेवलप करने के लिए जो ट्रेनिंग दी जाती है वही क्या कहलाती है? फिजिकल एक्टिविटी ट्रेनिंग। ठीक है, अब देखो ये कैसे होती है। जब आपका कैंप जाता है तो कैंपिंग होती है, मीन्स कैंप को कैसे सक्सेसफुल बनाना है, कैंप कहाँ ले जाएंगे, कैसे वहाँ पे कौन-कौन सी एक्टिविटी कराएंगे जिससे कि आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी डेवलप हो जाए। इसको कराने के लिए कैंपिंग होती है, रॉक क्लाइंबिंग होती है, ट्रैकिंग होती है और रिवर राफ्टिंग होती है और माउंटेनिंग होती है। ये जो एक्टिविटी होती हैं इसके थ्रू आपके इस क्वालिटी को डेवलप किया जाता है और आपको स्ट्रांग बनाया जाता है। और इस एक्टिविटी को कराने के लिए जो आपको प्रमोट करता है, जो आपको आगे लेकर चलता है, कराता है, वही क्या कहलाता है? लीडर। और उस क्वालिटी को ही हम बोलते हैं लीडरशिप क्वालिटी। तो ये एक तरह की ट्रेनिंग है, ये एक तरह की ट्रेनिंग है जिसके थ्रू आपको ट्रेंड किया जाता है और इन सारी चीज़ों को बताया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं। मेन टॉपिक है वन ए लीडरशिप क्वालिटी। ये देखिए क्या होता है। Leadership is a socially social quality which is found among people of various age, sex, male and female, member of different race and from various culture and the economical background. देखिए इसमें क्या होता है कि लीडरशिप एक ऐसी क्वालिटी है जिसमें दूसरों को निर्देशित किया जाता है, मीन्स उसे लीड किया जाता है। इसमें किसी भी धर्म, किसी भी जाति और किसी भी एज और किसी भी जेंडर के लोग में हो सकती है क्वालिटी। और इस क्वालिटी से अपनी सोसाइटी को क्या किया जाता है, एक अच्छी गुणवत्ता दी जाती है, उसे जिस जिस चीज़ की नीड होती है उसको एक बंदा प्रोवाइड करता है। वो प्रोवाइड कैसे करता है? अपने इस निर्देश के क्वालिटी के अनुसार, जो लीडरशिप क्वालिटी है, जो निर्देशन की क्वालिटी है, उसके थ्रू उनकी समस्याओं को दूसरे तक पहुंचाता है, दूसरों की मदद करता है, उसी को हम क्या बोलते हैं? लीडर। और वो क्वालिटी जिसके अंदर आती है उसी को हम बोलते हैं लीडरशिप क्वालिटी। तो देखिए इसके बारे में अलग-अलग लोगों ने अपना अलग-अलग मत दिया है, तो मैं बताता हूँ कि कौन इसके बारे में क्या बोला है। देखिए इसमें है, इसमें अलग-अलग राइटरों ने अपना अलग-अलग मत दिया है और देखिए वर्ड थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है, लेकिन जो उसका सेंस है, जो उसका थॉट है, बिल्कुल सेम है। तो हम लोग पढ़ते हैं पहले according to R M Snodgill, इन्होंने क्या कहा था? Leadership is a process of influencing the activity of an organised group for any goal achievement. Means इनका क्या कहना था कि लीडरशिप एक क्वालिटी, जो लीडरशिप की जो क्वालिटी होती है, ये एक प्रोसेस है जिसको हम एक एक्टिविटी के थ्रू एक ग्रुप को ऑर्गेनाइज करके और उसको एक गोल दिया जाता है जिसको अचीव करने के लिए वो अपना वर्क करता है, उसी को हम क्या बोलते हैं? Leadership quality. मीन्स एक बार और बोलते हैं, leadership is a process of influencing the activity of an organised group for any goal achievement. Means ऐसा ग्रुप जिसको एक ऐसा ग्रुप बोलें या प्रोसेस बोल सकते हैं कि एक ऐसा प्रोसेस जिसके थ्रू हम एक कमेटी को गठित करके एक ग्रुप बना करके अपना गोल अचीव करते हैं। गोल मीन्स जो चीज़ के लिए आप उसको कर रहे हैं, लीड कर रहा है वो बंदा। हो सकता है कि आपकी टीम कहीं जा रही हो, उस टीम को कैसे ले जाना है, क्या करना है, ये सारी प्रक्रिया उस कर रहा हो। या ऐसा हो सकता है कि आपको गेम खिलाना है, आपको गेम खिलाना है और टीचर ने रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको दी है कि आपको अपने टीम को लीड करना है, कंडीशनिंग कब करानी है और कब उसे खाना के लिए भेजना है, सारा इन्फॉर्मेशन लीडर को दिया जाएगा और लीडर ही आपको हर एक चीज़ का इन्फॉर्मेशन देगा और हर एक्टिविटी आपको कराएगा। कब प्रैक्टिस करना है गेम की, कब जो है कि आपको वापस आ जाना है, कब जाना है, सारा इन्फॉर्मेशन आपके लीडर को दे दिया जाएगा और लीडर ही आपको बताएगा, कराएगा। तो इसी को हम बोलते हैं कि लीडरशिप क्वालिटी। तो अब ये देखिए लीडरशिप क्वालिटी की बात ये तो लीडर था, लीड कर रहा था, लेकिन अब ये क्या क्वालिटी जो कर रहा है, क्या आप उससे सहमत हैं? यदि आपको उसकी एक्टिविटी सारी अच्छी है, लग रही है, तो आपके लिए बेहतर काम कर रहा है, यदि नहीं लग रही है तो इसका मतलब कि वर्क बेहतर नहीं कर रहा है। तो उसी को बोल देंगे कि लीडरशिप क्वालिटी is very poor. लेकिन वो अच्छा लीड कर ले रहा है, आप उससे संतुष्ट हो तो आप बोल सकते हो कि लीडरशिप क्वालिटी इसमें बहुत अच्छी है, हमारे टीम को एक अच्छा लीडर मिला है।
इसी तरह से आप देखें अकॉर्डिंग टू पीएम जोसेफ, तो उन्होंने क्या कहा था, leadership is the leadership is the quality which enable the person to take initiative and the guide other in perform some requirement task. Means जो भी लीडरशिप क्वालिटी जिसको कोई पर्सन लीड करता हो किसी टीम को, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, लीडरशिप क्वालिटी। और guide performing some requirement task, जिस भी टास्क को दिया गया है उस टास्क को जिसकी रिक्वायरमेंट है उसको प्रॉपर वे में वो कर रहा है, तो उसे कह सकते हैं कि उसकी लीडरशिप क्वालिटी अच्छी है और साथ-साथ आपके साथ उसका कोऑर्डिनेशन अच्छा हो। तो ये सारी चीज़ें होती है। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ें होती है, इसमें जो क्वालिटी होती है वो दो तरह की होती है, एक प्रोफ-, अ, प्रोफेशनल लीडर होता है और एक डेमोक्रेटिक लीडर होता है। अब देखिए प्रोफेशनल क्या होता है, professional leader it that show earn the quality of leadership by become a teacher, Administrator and manager.
Officer.
जो टीचर होता है वो प्रोफेशनल लीडर होता है, जो ऑफिसर होता है वो भी प्रोफेशनल लीडर होता है, और जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है और जो मैनेजर होता है वो भी क्या होता है, प्रोफेशनल लीडर होता है। मीन्स ये प्रोफेशनली अपने ग्रुप का वो अपने स्टूडेंट को लीड करें, या जो ऑफिसर हैं अपने नीचे के जो कर्मचारी हैं अधिकारी हैं उनको लीड करें। ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये प्रोफेशनल में आती हैं। लेकिन यदि हम बात करें डेमोक्रेटिक लीडर की, तो इसमें आता है टू टाइप्स के, ठीक है, एक मैच्योर लीडर और एक अनमेच्योर लीडर। किसमें, डेमोक्रेटिक में। जबकि प्रोफेशनल में तो आपको पता है कि वो बंदा प्रोफेशनल होता है, लेकिन डेमोक्रेटिक में जो आते हैं तो उसमें दो तरह के लीडर होते हैं, एक मैच्योर लीडर होते हैं और एक अनमेच्योर लीडर होते हैं। अब मैच्योर में कौन होता है, mature leader is like a political leader, political leader जो पॉलिटिक्स करता है, जो वास्तव में जो नेता होता है वही क्या होता है, मैच्योर लीडर होता है। लेकिन अनमेच्योर लीडर में क्या आता है ये समझिए। These are the leaders which voluntary service like student leader, game leader, captain group. जैसे आपके ग्रुप में क्या बना दिया जाता है, आपके क्लास से किसी को क्लास लीडर बना दिया जाता है, किसी स्टूडेंट को गेम एक्टिविटी हो रही है उसमें गेम टीचर आपके हैं, वो एक बंदे को जिसके अंदर थोड़ी अच्छी क्वालिटी है, लगता है कि नहीं ये बंदा करा सकता है, ये कोई एक्टिविटी देंगे तो ये करा लेगा, तो उसको एक लीडर बना दिया जाता है कि आप ही कराओगे, ये कंडीशनिंग आप कराओगे, फिर जो स्पेसिफिक ट्रेनिंग होगी मैं दूँगा। तो ये सारी जो एक्टिविटी दी जाती है, जो एकेडमिक लीडर होते हैं, ठीक है, जो कोई एक्टिविटी हो रही है जैसे डांस, म्यूजिक, जो भी कोई एक्टिविटी हो रही हो, इसमें किस जो टीचर जिसके अंडर में हो वो किसी को बना देता है अपना लीडर, तो उसी को हम बोलते हैं कि अनमेच्योर लीडर। मीन इनके अंदर प्रोफेशनली ये नहीं है, मेच्योर नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत इनमें बेसिक है, तो इसलिए इनको बना दिया जाता है। ठीक है, तो दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया, मेच्योर लीडर और unmature leader. Means mature leader, फिर से मैं बता रहा हूँ, मेच्योर लीडर वो होता है जैसे पॉलिटिक्स, जो पॉलिटिक्स करता है, पॉलिटिकल लीडर। और अनमेच्योर में जो स्टूडेंट को ही कोई बना दिया जाता है, जैसे टीचर है अपने क्लास के जो भी बच्चे हैं उनको उसमें से एक को निकाला और बना दिया लीडर कि आप अपने क्लास को लीड करोगे। गेम टीचर है वो एक बंदे को निकाले और बता दिए कि आप इस अपने टीम को लीड करोगे। जो म्यूजिक टीचर हैं वो अपने एक स्टूडेंट को जो अच्छा गा लेता हो, अच्छा लीड कर ले रहा हो, उसको निकाल देते हैं। तो ये सारी जो होती हैं ये अनमेच्योर में आते हैं। ठीक, तो देखो आज के लिए बस इतना ही टॉपिक, और ध्यान रखना जो पीडीएफ मैं ग्रुप में भेजा हूँ उस पीडीएफ को पढ़िएगा आप लोग, और पढ़ने के बाद इस, इसको कॉपी पे राइट करना है ताकि एग्ज़ाम टाइम में आपको प्रॉब्लम ना हो। और इस वीडियो कम से कम दो बार देखेंगे तब आपको टॉपिक क्लियर होगा, क्योंकि ज़्यादा मैं पढ़ाऊंगा तो शायद आप नहीं समझ पाओगे, लेकिन इस टॉपिक को जहां आपको कन्फ्यूज़न होता है दो बार देखो, फिर रिपीट करो, तब देखो परफेक्ट हो जाओगे। और एक बार जब इसे समझ लोगे तो फिर आप क्या कर पाओगे, आसानी से इसे कर लोगे। यदि कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो, उसका मैं सोल्यूशन दूंगा आपको। ठीक है, तो चलो okay, thank you. Next topic हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ओके।